हेलो एवरीबॉडी, यह है CBSE science class eight chapter number three का पार्ट नंबर टू और इस पार्ट में हम पढ़ने वाले हैं types of synthetic fibres. Synthetic fibres क्या होते हैं, इनके बारे में हमने फर्स्ट पार्ट में थोड़ा जनरल नॉलेज लिया था कि synthetic fibre कुछ केमिकल पदार्थों के बने होते हैं जिनके यूनिट्स को हम मोनोमर्स कहते हैं और जो synthetic fibres होते हैं इनको हम पॉलीमर्स कहते हैं। देन हमारा जो फर्स्ट synthetic fibre है वह है rayon. ठीक है, rayon एक विशेष प्रकार का synthetic fibre होता है। ये कैसा होता है, कैसे बनाया जाता है, इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। So let's start now. You have read in class seventh that silk fibre obtained from silkworm was discovered in China and was kept as a closely guarded secret for a long time. तो हमने सेवन्थ क्लास में सिल्क fibre का जो प्रोडक्शन होता है, सेरीकल्चर पढ़ा था, सिल्क मॉथ से, कोकून से कैसे सिल्क निकाला जाता है, रियरिंग शेयरिंग कैसे की जाती है, उसके बारे में हमने पढ़ा था। और ये भी पढ़ा था कि चाइना में सिल्क की, रेशम की खोज हुई थी और चाइना वालों ने उसको बहुत सैकड़ों सालों तक, उसको लंबे समय तक एक सीक्रेट के रूप में रखा, किसी को बताया नहीं कि ये सिल्क बनता कैसे है। Fabric obtained from silk fibre was very costly, और जो सिल्क से रेशे बनते थे, कपड़े बनते थे, वे बहुत महंगे होते थे। But its beautiful texture fascinated everybody, लेकिन जो इसका ब्यूटीफुल टेक्सचर था, बनावट थी, इसका रंग रूप आकृति थी हमारे रेशम की, वह बहुत सुंदर थी और इसी के कारण यह सभी को आकर्षित करता था, फैसिनेट करता था। Attempts were made to make silk artificially, फिर इसके बाद सिल्क को, रेशम को आर्टिफिशियल तरीके से, कृत्रिम रूप से बनाने की कोशिश, प्रयास किए गए। Towards the end of the nineteenth century, scientists were successful in obtaining a fibre having properties similar to that of silk. तो नाइनटीन सेंचुरी के अंत में साइंटिस्ट को सिल्क के जैसे ही एक artificial fibre को बनाने में सफलता प्राप्त हुई। Such fibre was obtained by chemical treatment of wood pulp, और इस तरह का fibre, wood pulp जो था हमारा लकड़ी की लुगदी, लकड़ी के अंदर जो पल्प भरा होता है, है ना, उसकी लुगदी होती है, उसी से ये, उसी का केमिकल ट्रीटमेंट करके, रासायनिक उपचार करके एक रेशा बनाया गया रेशम के जैसा। This fibre was called rayon और artificial silk. इस fibre को rayon या artificial silk कहा गया। Artificial silk क्यों कहा गया? क्योंकि यह बिल्कुल रेशम की तरह दिखता था, टेक्सचर इसका रेशम की तरह था। Although rayon is obtained from a natural source, है ना, हालांकि हमारा जो rayon है artificial fibre, इसको हम wood pulp से प्राप्त करते हैं, जो कि एक नेचुरल सोर्स है, प्राकृतिक साधन है wood pulp. Yet it is a man made fibre, फिर भी हम इसको एक मैन मेड या कृत्रिम fibre कहते हैं।
It is cheaper than silk and can be woven like silk fibres. यह सिल्क से काफ़ी चीप है, काफ़ी सस्ता होता है। And can be woven like silk fibre. और हम इसको जैसे हम सिल्क fibre से साड़ी, कपड़े, मैट, चटाइयाँ वगैरह बनाते हैं, उसी तरह से हम हमारे rayon fibre से भी सारे वस्त्र बना सकते हैं। It can also be dyed in a wide variety of colours. और हम इसको कई तरह के कलर में डाई भी कर सकते हैं। Rayon is mixed with cotton to make bed sheets और mixed with wool to make carpet. यह कॉटन के साथ मिक्स करके हमारा जो सूती कपड़ा होता है, कॉटन रुई होती है, उसके साथ इसको मिक्स करके बेडशीट बनाई जा सकती है और इसको वूल के साथ, ऊन के साथ मिक्स करके carpet वगैरह भी बनाए जा सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ डायग्राम में दिख रहा है, ये carpet बनाया गया है, है ना, ये वस्त्र बनाए गए हैं, साड़ी वगैरह। तो आप इनको देख सकते हैं। हमारा जो rayon होता है वह एक बहुत इंपॉर्टेंट हमारा आर्टिफिशियल fibre है या synthetic fibre है। Then हमारा सेकंड नंबर का जो synthetic fibre है वह nylon है। Nylon is another man made fibre. Nylon हमारा दूसरा मैन मेड fibre है। In 1931 it was made without using any natural raw material from plant और एनिमल। तो इसको 1931 में बनाया गया था किसी भी नेचुरल रॉ मटेरियल को यूज किए बगैर, है ना, किसी भी प्लांट या एनिमल से प्राप्त होने वाली कोई वस्तु इसमें यूज नहीं की गई थी। तो यह एक फुल्ली सिंथेटिक या artificial fibre है। It was prepared from coal, water and air. और इसको हमने किससे बनाया था? कोयले से, वाटर से और एयर से, पूरे केमिकल पदार्थों से इसको बनाया था। It was the first fully synthetic fibre. और ये इस तरह से हमारा फर्स्ट फुल्ली synthetic fibre था। ठीक है, हमारा जो rayon था उसमें wood pulp यूज होती है, इसलिए हम उसको फुल्ली synthetic fibre नहीं कहते हैं। Nylon fibre was strong, elastic and light. Nylon का fibre काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, मजबूत होता है, इलास्टिक होता है और लाइट यानी हल्का भी होता है। It was lustrous and easy to wash. यह चमकीला होता है और धोने के लिए बहुत आसान होता है। So it becomes very popular for making clothes. तो यह कपड़े बनाने के लिए बहुत पॉपुलर fibre है। We use many articles made from nylon. हम nylon से बनी हुई कई वस्तुओं को यूज करते हैं, जैसे कि socks है, रोप्स है, टेंट्स है, टूथब्रश है, कार सीट बेल्ट्स हैं, स्लीपिंग बैग है, कर्टेन है, पर्दे हैं। इस तरह के हम कई पदार्थ, कई वस्तुएं nylon के बनाते हैं। Nylon is, यहाँ पर आप देख सकते हैं nylon से बनने वाली चीज़ें बताई गई हैं। ये हमारा socks है ना, मोजे, रोप्स है, टूथब्रश है ना, कर्टेन से, पर्दे हैं। इस तरह से कई चीज़ें बनाई जाती हैं। तो यहाँ पर बुझो कुछ कह रहा है, is nylon fibre really so strong that we can make nylon parachute and ropes for rock climbing. तो क्या nylon fibre वास्तव में बहुत मजबूत होता है और इससे हम क्या पैराशूट बना सकते हैं? पैराशूट आप जानते हैं, ऊपर से जब प्लेन से कूदते हैं तो पैराशूट लेकर कूदते हैं जंपर्स।
और वे ज़मीन से गिरने से पहले पैराशूट खोल देते हैं। जैसे कि यहाँ पर डायग्राम भी दिखाया गया है ना, ये रॉक क्लाइंबिंग और पैराशूट दिखाया गया है। तो पैराशूट आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि पैराशूट में जो कपड़ा यूज किया जाता है और जो रोप्स यूज की जाती है वह बहुत मजबूत होनी चाहिए, क्योंकि अगर बीच में वह फट गए या टूट गए तो क्या होगा, जो जंपर है उसकी जान को वहाँ पर खतरा हो सकता है। इसी तरह से जो रोप क्लाइंबर होता है, रॉक क्लाइंबर की जो रस्सी वगैरह होती है वह भी काफ़ी मजबूत होनी चाहिए, वरना उसकी जान को ख़तरा हो सकता है। तो यहाँ पर हम nylon का इनमें यूज़ कर सकते हैं। तो nylon also use for making parachutes and ropes for long climbing. तो हम nylon का यूज, अ, पैराशूट बनाने के लिए और रॉक क्लाइंबिंग के लिए यूज करते हैं। आप इसको नोट कर लें क्योंकि आपके एक्सरसाइज के क्वेश्चंस में आने वाला है। A nylon thread is actually stronger than a steel wire. और nylon का जो धागा होता है, एक पतला धागा, वह उसी के साइज़ के एक स्टील के वायर से काफ़ी मजबूत होता है। Let us find out. और हम इसको फाइंड करने के लिए यहाँ पर एक एक्टिविटी दी गई है। तो आपको यहाँ पर जैसे कई तरह के धागे लेने हैं और उनको एक वजन के साथ स्टैंड पर लटकाना है। ये आपका एक स्टैंड दे रखा है, है ना, स्टैंड में धागे से कुछ वजन को लटकाया गया है। तो आपको अलग-अलग तरह के धागों को लेकर इसको टेस्ट करना है कि हर धागा कितना वजन सहन कर सकता है। तो आप देख पाएंगे कि जो हमारा nylon का fibre होता है, धागा होता है, है ना, हम यहाँ पर टेबल बनाई गई है, कॉटन, वूल, सिल्क, nylon, तो ये सब कितना वजन सहन कर सकते हैं। तो आप पाएंगे कि हमारा जो nylon है वह सबसे ज़्यादा वजन को सहन कर पाता है, है ना। तो इससे हम पता चलता है कि nylon जो है वह बहुत मजबूत रेशा होता है। तो इसके बाद हम पॉलिस्टर एंड एक्रिलिक पढ़ने वाले हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में। आपको ये पार्ट कैसा लगा कमेंट करके बताएं, और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी आप दबा दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। Okay, keep learning and keep watching. Thank you.